Everyone, welcome to my channel. I am Neha Narang. तो आइए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ेंगे पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी का जीवन परिचय। जैसे कि आप सबको पता है कि पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर के शिष्य रहे हैं और इन्होंने प्रणव भारती और संगीतांजलि जैसी कई पुस्तकें लिखी जो काफ़ी प्रसिद्ध हैं आज भी। तो आइए इनके बारे में हम डिटेल से पढ़ते हैं। बड़ौदा के जहाज गांव में श्री गौरी शंकर ठाकुर के यहाँ ओमकारनाथ ठाकुर का जन्म हुआ। गौरीशंकर इनके पिता का नाम है और इनका जो जन्म है वो जहाज गांव में हुआ था जो कि बड़ौदा में है, ठीक है। और लगभग चार साल तक इसी गांव में इनका बाल्यकाल व्यतीत हुआ। चार साल तक ये गांव में ही रहे और कुछ घरेलू झंझटों के कारण इनके पिता घर बार छोड़कर नर्मदा के किनारे कुटिया बनाकर केवल इनको साथ लेकर रहने लगे। कुछ घरेलू झगड़े होने के कारण इनके पिता ने घर बार को छोड़ दिया। वो नर्मदा के किनारे कुटिया बनाकर ओमकारनाथ ठाकुर जी के साथ रहने लगे। वहाँ अपने पिता की सेवा करना और विद्याभ्यास करना ओमकारनाथ जी की नित्य क्रिया थी। नित्य क्रिया होता है हर रोज़ का कार्य है। तो ये क्या करते थे, रोज़ अपने पिता की सेवा करना और विद्याभ्यास करना इनका रोज़ का कार्य था। चौथे दर्जे की पढ़ाई समाप्त होने पर ओंकारनाथ के हृदय में माता पिता और भाइयों के निर्वाह का प्रश्न उठा। जब उन्होंने चौथे दर्जे की पढ़ाई को समाप्त कर लिया, ख़त्म कर लिया, तो उनके मन में एक बात उठी कि उनको अपने माता पिता का और भाइयों का निर्वाह करना है, यानी कि उनका पालन पोषण करना है। तो उन्होंने क्या किया, अतः आप रसोई का और मिल में मजदूरी का कार्य करने लगे। इन्होंने कार्य करना स्टार्ट कर दिया। इनकी पितृभक्ति, कर्तव्यनिष्ठा और घुंघराले बालों वाली मोहक आकृति से आकर्षित होकर एक मिल मालिक ने आपको गोद लेने के लिए बहुत कोशिश की और आपके माता पिता को धन का भी प्रलोभन दिया। मतलब उनके माता पिता को भी धन का लालच दिया कि ये ओमकारनाथ जी को गोद दे दें। किंतु इनके पिता ने कहा कि यह किसी धनवान का दत्तक पुत्र नहीं बनेगा। दत्तक पुत्र होता है गोद लिया हुआ पुत्र। तो उन्होंने कहा कि किसी भी धनवान का ये दत्तक पुत्र नहीं बनेगा, यह तो माता सरस्वती का वरद पुत्र बनकर लक्ष्मीपतियों से अधिक सम्मान प्राप्त करेगा। मधुर आवाज़ की ईश्वरीय देन आपको जन्म से ही प्राप्त थी। इनको जन्म से इनकी जो आवाज़ थी बहुत अच्छी थी, जो कि एक ईश्वरीय देन थी। बाल्यकाल बचपन में इनके द्वारा काव्य गायन से शिक्षक गण प्रसन्न हो जाते थे। जो ये काव्य गायन करते थे उससे जो इनके शिक्षक थे वो काफ़ी खुश हो जाते थे। जब ये चौदह साल के थे तब पिताजी का स्वर्गवास हो गया, उनके पिताजी की मृत्यु हो गई। इसके बाद ओंकारनाथ के जीवन में एक घटना घटी जिससे इनकी जीवन धारा ही बदल गई, इनकी पूरी ज़िंदगी जो थी वो बदल गई थी। कैसे? भड़ोच के एक उदार दानी पारसी गृहस्थ सेठ शाहपुर जी मंचेरी डुगा ने आपको गाने के लिए निमंत्रित निमंत्रित किया। इनके गा, गायन को सुनकर पारसी सज्जन अत्यंत प्रभावित हो गए और उन्होंने ओमकार नाथ ठाकुर को पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर के गांधर्व महाविद्यालय बम्बई में शिक्षा के लिए विचार किया, जिसके लिए इनके भाई ने स्वीकृति दे दी। स्वीकृति का मतलब होता है अनुमति दे दी। उस समय इनकी उम्र पंद्रह वर्ष की थी, जब उस टाइम ये पंद्रह साल के थे और चौदह वर्ष की आयु में इनके पिता का देहांत भी हो गया था। वहाँ इन्होंने संगीत का पाँच वर्ष का पाठ्यक्रम केवल तीन वर्ष में ही समाप्त कर लिया। और इन्हीं दिनों कठियावाड़ की एक नाटक कंपनी बम्बई आई हुई थी, उसे एक सुंदर गायक लड़के की आवश्यकता थी। इनके बड़े भाई ने इनको कंपनी के मालिक के सामने उपस्थित कर दिया। इनके संगीत से संतुष्ट होकर कंपनी के मालिक ने इनको चार सौ रुपये मासिक वेतन दे, देने की इच्छा की कि हर महीने इनको चार सौ रुपये हम देंगे। तो बड़े भाई तो तैयार हो गए, लेकिन ओंकार नाथ की इच्छा नौकरी करने की नहीं थी। वो नहीं चाहते थे कि वो नौकरी करें, वे अपनी संगीत साधना जारी रखना चाहते थे। वो अपने जो संगीत सीख रहे थे, जो उसका अभ्यास करते थे, तो वो उसी साधना को ही जारी रखना चाहते थे। परंतु ओमकार नाथ ठाकुर ने इस घटना का जो परिचय अपने गुरुदेव को पहले ही करा दिया था। इनके गुरु कौन रहे हैं? पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर। अतः जब बड़े भाई ने विद्यालय से उन्हें वापस लाने की बात कही तो पुलस्कर जी ने शांति से कहा, खुशी से अपने भाई को ले जाइए, यानी कि आप खुशी से ओमकार नाथ ठाकुर जी को यहाँ से लेकर जा सकते हैं। लेकिन उन्होंने एक शर्त रखी, क्या थी वो? किंतु किंतु आपको याद होगा कि आपने मेरे साथ नौ वर्ष का करार किया है और बीच में ही अगर ले जाना चाहें तो तीन साल का खर्चा आपको देना होगा। बड़े भाई के पास इतनी रकम तो थी नहीं, अतः इस युक्ति से गुरुजी ने अपने होनहार शिष्य को एक महान संकट से बचा लिया। देखा आपने कि कैसे विष्णु दिगंबर पुलस्कर जी ने अपने शिष्य को संगीत शिक्षा देने के लिए एक कैसे चालाकी खेली कि उसके भाई को ले जाने से उन्होंने डायरेक्ट तो मना नहीं किया, लेकिन इनडायरेक्ट उन्होंने मना कर दिया, ताकि वो ये चाहते थे कि ओमकार नाथ ठाकुर जी और संगीत सीखे और संगीत जगत में अपना नाम कमाएं। और मेरे ख्याल से ऐसे गुरु आज के टाइम में बहुत कम मिलते हैं। ओंकार नाथ जी की विद्वता और संगीत ज्ञान को पहचान कर सन 1917 में गुरु जी ने इनको लाहौर में गंधर्व महाविद्यालय में प्रिंसिपल के पद पर नियुक्त कर दिया। विष्णु दिगंबर पुलस्कर जी ने इनको जो लाहौर में गंधर्व महाविद्यालय था उसमें प्रिंसिपल के पद पर इनको नियुक्त किया। तेना इनका गायन स्वर प्रधान और भावना प्रधान होते हुए भी आवाज़ इतनी जोरदार थी कि तानपुरों की झनकार भी फीकी मालूम होती थी। इनकी गायकी में जो आलापचारी का अंग था वह इस गायकी के प्रवर्तक हद्दू खां हस्सू खां से प्राप्त था। यद्यपि इनकी गायकी का विशेष अंग तो इनको गुरुदेव पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर से ही प्राप्त हुआ, किंतु कभी-कभी रहमत खां साहब विष्णु दिगंबर जी के यहाँ पर आया करते थे और महीनों ठहरते थे। इस अवसर से आपने लाभ उठाया और उनकी गायकी को अपने गले में उतारते रहे। विशेष रूप से तो ओमकार नाथ ठाकुर ख्याल के गायक थे, फिर भी ध्रुपद, धमार और टप्पा से सफलतापूर्वक ये टप्पा को ये सफलतापूर्वक गा सकते थे। किसी एक ही गाय, एक ही राग को डेढ़ दो घंटे तक अनेक प्रकार से गाकर उसका हूबहू स्वरूप खड़ा करने वाले हिंदुस्तान के गिने चुने व्यक्तियों में माने जाते थे। क्लिष्ट, वक्र और कूटताने भी आप लेते थे, परंतु आपका विशेष झुकाव आलाप की ओर ज़्यादा रहता था। पंडित मदन मोहन मालवीय ने इनको संगीत से प्रभावित होकर संगीत प्रभाकर की उपाधि से सम्मानित किया। ओमकारनाथ ठाकुर के प्रभावशाली व्यक्तित्व, प्रतिभा, कलात्मक पोशाक एवं स्वर सिद्धि के साथ ही गुजराती, हिंदुस्तानी और मराठी में संगीत तथा अन्य विषयों पर धारा प्रवाह प्रवचन करने की उनकी क्षमता अद्वितीय थी। इसके अतिरिक्त पंजाबी और अंग्रेजी के भी आप ज्ञाता थे। सन 1931 में सिंध के दौरे के समय संगीत महोत्सव में गायन के अतिरिक्त विभिन्न विषयों पर आपके व्याख्यान हुए। सन 1933 में आपने यूरोप की यात्रा करी और फ्लोरेंस नगर के अंतर्राष्ट्रीय संगीत परिषद में भी इन्होंने भाग लिया। इनके अंत, इनका अंतिम ध्येय था संगीत विद्यापीठ की स्थापना, संगीत संबंधी ग्रंथों का लेखन, अपने परंपरा के संगीत पदों का स्वरांकन, नाथ शास्त्र की दृष्टि से वाद्यों में सुधार, पौधों, पशुओं और मानवों पर राग रागनियों का प्रभाव इत्यादि। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के संगीत विभाग के कुलगुरु रहे, हिंदुस्तान यूनिवर्सिटी के संगीत विभाग के। इनकी हिंदी में प्रणव भारती व संगीतांजलि और गुजराती में राग अने रस नामक पुस्तक लिखी है। तो आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम में देख सकते हो कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन कभी कभार पूछ लिया जाता है एक नंबर में कि इन्होंने कौन, जो ये पुस्तकें हैं किसने लिखी, प्रणव भारती तो ये ओमकार नाथ ठाकुर ने, या फिर संगीतांजलि। ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को पेपर में मिल जाएगा। 1955 में गणतंत्र दिवस के अवसर पर भारत सरकार ने पद्मश्री की उपाधि से नवाजा और लंबी पक्षाघात बीमारी के बाद 28 दिसंबर उन्नीस सौ सतासठ को रात्रि को इनका निधन हो गया। Thank you. Comment करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you.